Hi friends, welcome to Chetna's kitchen. तो फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं देसी टिंडे की बहुत ही गजब की सब्जी, गर्मियों की सबसे स्पेशल रेसिपी जो सबको काफ़ी ज़्यादा पसंद आने वाली है। और बनाने का तरीका गाइस बहुत ही आसान होगा। अगर एक बार इस तरीके से आप सब्जी बना लोगे ना तो आपके बच्चे इसको खूब खाएंगे और ये सब्ज़ी उनकी फेवरेट बन जाएगी और काफ़ी ज़्यादा हेल्दी भी होती है। तो करते हैं स्टार्ट आज की हमारी ये बहुत ही शानदार सी रेसिपी। मैंने यहाँ पे आधा किलो टिंडे लिए हैं और जब भी आप मार्केट से टिंडे लेके आओ तो बिल्कुल कच्चे लेके आओगे तभी हमारी सब्ज़ी है वो टेस्टी बन पाएगी। तो बस इस तरीके से इसके आगे और पीछे के जो साइड्स हैं वो हमें हटा देने हैं कट करके, और इनको कट करने से पहले भी अच्छे से वॉश कर लेना है और कट करने के बाद में भी। तो मैं आपको अब इसको काट के दिखाते दिखाती हूँ। बिल्कुल कच्चे हैं ये, बिल्कुल भी बीज नहीं है। तो ये देखिए, कटने में ही हमें पता लग जाता है कि बहुत ही कच्चे हमारे टिंडे हैं और इनकी सब्ज़ी बहुत ही अच्छी बनती है। पक्के, इसके अंदर अगर आप देखते हो कि पके हुए बीज हैं तो सब्ज़ी इतनी अच्छी नहीं बन पाएगी। तो बस जब भी टिंडे लो तो बिल्कुल कच्चे कच्चे लेना है और इसके बाद में ये सब्ज़ी बनाना बहुत ही गज़ब की बनती है। अक्सर ये सब्ज़ी हम शादियों में, पार्टियों में भी खाते हैं, बहुत मस्त लगती है। वैसे ही सब्ज़ी आज हम घर पे बनाएंगे बिल्कुल सिंपल से तरीके से। तो बस इस तरीके से मैंने यहाँ पे सभी के सभी टिंडों को इसी तरीके से तैयार कर लेना है कट करके छोटे छोटे पीसेस के अंदर। तो बस हमारे जो टिंडे हैं वो कट होके तैयार होने वाले हैं और इनको कट करने के बाद में भी हमें अच्छे तरीके से वॉश कर लेना है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे इनको वॉश कर लिया है। चलते हैं कढ़ाई की तरफ। कढ़ाई में सबसे पहले डालेंगे तेल। जो भी कुकिंग ऑयल यूज़ में लेते हो वो ऑयल डाल दीजिए। ऑयल को हमें अच्छे से गर्म होने देना है। ऑयल हमारा काफ़ी अच्छे से गर्म होने के बाद में हम इसके अंदर आधी छोटी चम्मच जीरा डाल देंगे। काफ़ी अच्छे तरीके से इसको ब्राउन होने देते हैं। उसके बाद में हम इसके अंदर एक कटा हुआ प्याज डालेंगे, दो से तीन कटी हुई हरी मिर्ची डालेंगे और बस अच्छे तरीके से फ्राई कर लेंगे प्याज और हरी मिर्ची दोनों चीज़ों को। उसके बाद में हम इसके अंदर डाल देंगे कटे हुए टिंडे और बस अच्छे तरीके से फ्राई कर लेना है। अच्छे तरीके से इनको तेल के साथ, प्याज हरी मिर्ची के साथ फ्राई कर लेना है। फ्राई करने से कोई भी सब्जी हो उसमें बहुत ही गजब का टेस्ट आता है। तो बस इस तरीके से मैंने यहाँ पे टिंडों को भी अच्छे से मिक्स कर दिया है। और ये जो टिंडे होते हैं ना, इनमें काफ़ी सारा पानी होता है। वैसे हम सबको पता है हरी सब्जियों में बहुत सारा पानी होता है। तो अगर आप सूखी सब्जी भी बनाना चाहते हो ना तो ये सब्जी बहुत ही अच्छी बनती है सूखी भी, और बिना पानी के बनती है। पानी मत डालिए, बिना पानी के सब्जी बहुत ही मस्त बनती है। तो बस इस तरीके से मैंने यहाँ पे हल्दी और नमक डाल दिया है ताकि एक तो कलर अच्छा आ जाए। हमारी सब्ज़ी में कलर आने का यही कारण है कि हमें हल्दी डाल के अच्छे से पकाना है ताकि हल्दी का अच्छे से अब्जॉर्ब हो जाए पीस हर पीसेस के अंदर। और नमक भी डाल देना साथ में ही ताकि इसमें जितना भी पानी होता है वो पानी रिलीज़ हो जाए और सब्ज़ी हमारी जल्दी कुक हो जाए। इसके बाद में मैंने इसके अंदर एक टमाटर डाला कटा हुआ और अच्छे तरीके से मिक्स भी कर दिया। अब बारी आती है इसके अंदर मसालों की।
तो बस बेसिक से मसाले डालने हैं, लाल मिर्ची डाल दी है मैंने एक से डेढ़ चम्मच के करीब और धनिया पाउडर भी डाल देंगे यहाँ पे एक चम्मच के करीब। हल्दी नमक मैंने पहले ही डाल दिए थे जितने मुझे डालने थे। तो बस अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे, गैस का फ्लेम मीडियम ही रखना है। मीडियम फ्लेम पे ये सब्ज़ी बनानी है हमें, बहुत ही अच्छी बनती है, हरी सब्ज़ी है, काफ़ी ज़्यादा हेल्दी है, गर्मियों की बहुत ही स्पेशल रेसिपी है। तो बस ऊपर लगाएंगे ढक्कन, गैस का फ्लेम लो ही रखेंगे और लो फ्लेम पे ढक्कन लगा के इसको पकाएंगे दो मिनट तक। उसके बाद में देखेंगे जो मसाले हैं वो काफ़ी अच्छे तरीके से अब्जॉर्ब हो चुके हैं हर पीस के अंदर और जो सब्ज़ी है वो भी हमारी फिफ्टी परसेंट तक पक चुकी है और अभी तक हमने इसके अंदर पानी नहीं डाला। तो अब मैं डालूँगी इसके अंदर पानी गाइस। उससे पहले हम डालेंगे इसके अंदर लहसुन का पेस्ट एक छोटी चम्मच के करीब और इसको भी अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे। और ये देखिए बहुत ही प्यारा इसमें कलर आ चुका है और बहुत ही शानदार हमारी सब्ज़ी बनके तैयार होने वाली है। मैं यहाँ पे हर सब्ज़ी में ग्रेवी करना चाहूँगी तो मुझे इस सब्ज़ी में भी ग्रेवी ही करनी है। एक गिलास पानी डालेंगे, अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको सूखी सब्ज़ी पसंद है तो आप बिना पानी के भी इसको पका सकते हो। मैंने एक गिलास पानी डाल के मिक्स किया, ढक्कन लगाया और दो मिनट तक पकाया हाई फ्लेम पे। और ये देखिए दो मिनट के बाद में हमारी ग्रेवी वाली सब्ज़ी है वो बन के तैयार हो चुकी है। और ये देखिए गाइस मैंने यहाँ पे काफ़ी अच्छे तरीके से पका लिया, तो इतनी ज़्यादा ग्रेवी नहीं रखी मैंने, थोड़ी ही ग्रेवी रखी है और बहुत ही गजब की ये सब्ज़ी बनी है। आप चाहो तो ऊपर से गरम मसाला भी डाल सकते हो, बट मैंने यहाँ पे कसूरी मेथी डाली और निकाल लेती हूँ अलग बर्तन के अंदर। गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया गया है। तो ये देखिए गाइस बहुत ही चटपटी और बहुत ही शानदार और बहुत ही मज़ेदार सी हमारी desi tinde ki sabji है वो बनके तैयार हो चुकी है। खाने में बहुत ही लाजवाब बनी है, एक बार ज़रूर ट्राई करना। ओके फ्रेंड्स, I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन प्रेस कर देना और लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। मिलते हो नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।